Hello friends, VillagersExcellence20 channel में आपका स्वागत है। आज हम अपने चैप्टर नंबर सिक्स की वीडियो का जो है सेकंड पार्ट शुरू करेंगे। तो ज़्यादा बातें नहीं करते हुए आपको आपके ड्रीम की ओर लेके चलते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। So let's start the video. तो अब हम बात करेंगे progress in India's climate change policies. ये जो है इंडिया ने अपना national action plan on climate change, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है एन ए पी सी सी, यानी इसकी हम हमें जो है फुल फॉर्म पूछी जा सकती है आरबीआई में। और ये इसकी फुल फॉर्म क्या है, national action plan on climate change. तो ये इंडिया लेके आया था 2008 में, ताकि जो हमारा डेवलपमेंट है उसको हम सस्टेनेबली प्रोसेस कर सकें, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सके, और जो है Climate Change से जो रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव्स हैं जैसे अडॉप्शन के, मिटिगेशंस के, वो इनके थ्रू हम जो है वो फुलफिल कर सकें। तो बहुत सारे missions इसमें बात की गई है। अब आगे schemes के बारे में, missions के बारे में। तो सबसे पहला जो मिशन है वो है the PAT, PAT scheme. PAT की फुल फॉर्म क्या होती है, the perform achieve and trade scheme. ये जो स्कीम है वो किसके अंडर डिज़ाइन की गई है, national mission of for enhanced energy efficiency. देखो ये जो सारे schemes है, सारे missions है, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for RBI and as well as for UPSC. तो हमें जो है बहुत ही ज़्यादा फोकस करके इनको पढ़ना है ताकि जो है इनसे आने वाला कोई भी क्वेश्चन हमारा गलत ना हो। तो ये, यानी जो पैट स्कीम आई है वो किसके अंदर आई है, एन एम ट्रिपल ई की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, national mission for enhanced energy efficiency. और ये बेसिकली किस लिए डिज़ाइन की गई है, ताकि जो हमारी एनर्जी कंजप्शन है उसको जो है हम जो है वो हम कम कर सके, इसके लिए इसका टारगेट रखा गया है। दूसरा आ, दूसरा है नेशनल सोलर मिशन। जो नेशनल सोलर मिशन है हमारा, यानी इसका मेन मकसद क्या है, यानी जितनी हमारी टोटल एनर्जी है उस एनर्जी में हम जो है अपनी सोलर एनर्जी के जो शेयर है उसको हम बढ़ा सकें। और इसके लिए बहुत सारे टारगेट्स हम हमने रखे हैं। साथ ही साथ कौन से कौन से हैं, जैसे कि पहला grid connected solar power project लेके आ रहे हैं हम, जो कि जिसके जिसका आ, मतलब मेन टारगेट कितना है, उसमें 40 गीगावाट तो जो है वो हमारे कनेक्टेड होते हैं रूफटॉप प्रोजेक्ट्स के साथ, और जो 60 गीगावाट है वो हमारा लार्ज और मीडियम साइज के land based solar power projects के साथ है। यानी तो जो नेशनल सोलर मिशन है इसका कंबाइंड टारगेट है 100 गीगावाट का, जिसमें जो रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट है उसका टारगेट है 40 गीगावाट का, और जो हमारे land based solar power project है उनका टारगेट जो है वो हमारा है 60 गीगावाट का। ठीक है, और इसकी जो इन्वेस्टमेंट इसमें की जाएगी वो की जाएगी कितनी, 6 लाख करोड़ रुपए की इसमें इन्वेस्टमेंट जो है हमारी की जाएगी। और अभी तक हम 32.5 गीगावाट के जो है कैपेसिटी को इंस्टॉल्ड कर चुके हैं। तीसरा है नेशनल वाटर मिशन।
ये मतलब ये क्या करेगा, यानी ये ग्राउंड वाटर की मॉनिटरिंग करेगा, मैपिंग करेगा, कैपेसिटी चेक करेगा, वाटर की क्वालिटी चेक करेगा, उनकी पूरी ओवरऑल जो है वो स्टडी करेगा और ये बताएगा कि कहाँ पर कैसे कैसे हम वाटर को जो है हार्वेस्ट कर सकते हैं, अपने टारगेट्स को जो है अचीव कर सकते हैं। और ये साथ के साथ क्या करेगा, इसने बहुत सारी असेसमेंट यूनिट्स लगाई हैं जो कि क्या करेंगे, जो कि डाटा का यूज़ करेंगे। कौन से, किसने दिया है, जो कि हमारी central ground water authority C G W A, इसको पूछा जा सकता है इसकी फुल फॉर्म, तो सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी इसकी फुल फॉर्म है। फिर आता है national mission for green India. Green India का सीधा सा मतलब क्या है, यानी एक ऐसी होलिस्टिक अप्रोच अपनाई जाएगी जिससे कि हम ओवरऑल जो है हमारा जो एमिशन हो रहा है उसको हम रिड्यूस कर सकें और जो हमारा कार्बे कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन यानी एमिशन जो है उसको हम रिड्यूस कर सकें और हम जो है अपने फॉरेस्ट को जो है वो एरिया को हम जो है बढ़ा सकें और ज़्यादा जो है ग्रीनर इंडिया को लेके आ सकें। तो यानी कि इसमें ये बेसिकली किस पे बात करता है, यानी कि ये लैंडस्केप अप्रोच पे बात करता है और दोनों बात, दोनों चीज़ों पे फोकस करता है, फॉरेस्ट पे भी और नॉन फॉरेस्ट पे भी, पब्लिक पे भी, पब्लिक लैंड पे भी और प्राइवेट लैंड पे भी जो है। यानी कि इसमें कौन से कौन से किसको शामिल किया गया है, इस मिशन में लोकल कम्युनिटीज़ को शामिल किया गया है, प्लानिंग में, इम्प्लीमेंटेशन में एंड मॉनिटरिंग में इसको शामिल किया गया है। अच्छा, अब देखो इसके साथ साथ किस किस को, कौन सी स्कीम इससे अटैच की गई है, वो है हमारी नरेगा यानी MNREGA, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee schemes को इसके अंदर शामिल किया गया है। साथ ही साथ compensatory afforestation fund management planning authority has been issued, यानी इन चीज़ों को इन्होंने जो है गाइडलाइंस इशू की हैं, यानी इनको इसके अंदर शामिल किया गया है। लोकल कम्युनिटी की बात करें, यानी कि देखो इसमें क्या है कि पब्लिक प्लेसेस पे जो जो है जैसे सड़कों पे ट्रीज़ लगाएंगे तो उसमें दोनों दोनों काम हो जाएंगे। एक तो हमारे क्या है ग्रीनरी बढ़ेगी, दूसरा क्या है जो मनरेगा के तहत हम जो जो सौ दिनों का डेढ़ सौ दिनों का जो हम काम देने की गारंटी देते हैं तो वो भी हमारा फुलफिल हो जाएगा। दूसरा ये प्राइवेट लैंड पे भी जो है पेड़ लगाने की और कैसे उनकी कटाई करनी है तो उसके लिए भी जो है वो गाइडलाइन प्रोवाइड कराता है। अब ये बात करता है national mission on sustainable habitat. अब सस्टेनेबल हैबिटेट का मतलब क्या है, यानी एक ऐसा हैबिटेट बनाया जाएगा जो जिसमें कि सारी फैसिलिटीज़ होगी, यानी वेस्ट मैनेजमेंट भी होगा वहाँ पर, वाटर सैनिटेशन की फैसिलिटीज़ भी होगी, प्रॉपर ड्रेनेज होगा, अर्बन प्लानिंग की जाएगी, जो एनर्जी है वो भी बेहतर तरीके से उसको यूज़ किया जाएगा, जो ट्रांसपोर्ट है वो भी एफिशिएंट बनाया जाएगा हमारा। तो इसके लिए जो है इस मिशन के अंदर तीन जो बेसिकली प्रोग्राम्स हैं वो शामिल किए गए हैं। पहला Atal mission on rejuvenation and urban transformation, Swachh Bharat mission, smart city mission जो है इसके अंदर वो शामिल किए गए हैं। यानी कि बेसिकली इसके अंदर क्या है, जो एक एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग रूल्स बनाए गए हैं कमर्शियल बिल्डिंग्स के लिए, ताकि जो है ऐसी जो है सस्टेनेबल हैबिटेट को डेवलप किया जा सके। अब है national mission for sustainable agriculture, यानी इसमें सिर्फ अर्बन एरियाज पे फोकस नहीं किया गया, गांव में फोकस किया, एग्रीकल्चर पे भी फोकस किया गया है, क्योंकि Sustainable Development के लिए बेहतर है। गोल नंबर फर्स्ट ही हमारा जो है वो बात करता है no poverty and goal number second जो है जीरो हंगर के बारे में बात करता है, और उसके लिए हमारी एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए नेशनल मिशन लेके आए गए एग्रीकल्चर को सस्टेन करने के लिए, ताकि जो फूड सिक्योरिटी है उसको एनहांस किया जाए, उसको जो है प्रोटेक्ट किया जा सके। और इसके अंदर हमारे टारगेट्स क्या हैं कि हमें ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर कितना हेक्टेयर लेके आना है, 3.5 लाख हेक्टेयर लेके आना है, और इरिगेशन के अंतर्गत 3.70 जो है लाख हेक्टेयर जो है इरिगेशन के अंदर लेके आना है। राइस इंटेंसिफिकेशन के अंदर कितना लेके आना है, 4.4 लाख हेक्टेयर जो है इसके लेके आना है। और साथ ही साथ ऐसी हमें डाइवर्सिफिकेशन करना है क्रॉप्स का जो कि लेस वाटर कंज्यूम करती हो, तो वो कितना हेक्टेयर करना है, 3.41 लाख हेक्टेयर जो है इसका टारगेट होगा। और साथ ही साथ हमें और एडिशनल एरिया लेके आना है प्लांटेशन के अंतर्गत एरेबल लैंड्स का, वो कितना टारगेट है, 3.9 लाख हेक्टेयर टारगेट है हमारा। यानी ये बहुत सारे टारगेट जो है इस मिशन के अंतर्गत लेके आए गए हैं। और इसके लिए इन, इसके लिए जो बनाया गया है क्या, national innovation on national innovation on climate resilience agriculture, ये एक नेटवर्क प्रोजेक्ट जो है लेके आए गए ताकि हम national mission for sustainable agriculture को जो है वो अचीव कर सकें। फिर ये बात करता है national mission for sustainable sustaining the Himalayan ecosystem, यानी कि अब ये किस पे बात करता है कि जो हमारा हिमालयन इकोसिस्टम है उसको हम कैसे बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं और उसको जो है कैसे सस्टेन रख सकते हैं। फिर ये बात करता है national mission on strategic knowledge for climate change, यानी कि एक बेहतर नॉलेज सिस्टम लेके आया जा सके कि जो कि हमारे जितने नेशनल प्लान एक्शन प्लान्स हैं उनको सपोर्ट कर सके ताकि जो है Sustainable Development Goals को जो है अचीव किया जा सके। और इसके अंदर हमने 11 सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस जो है वो हमने इसके अंदर सेटअप किए हैं और 10 स्टेट Climate Change सेंटर्स भी लेके आए हैं। यानी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस कितने हैं, 11, और स्टेट Climate Change सेंटर कितने हैं, वो हमारे हैं 10। अब ये दूसरा इनिशिएटिव है एक Climate Change एक्शन प्लान का, CCAP, इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, Climate Change एक्शन प्रोग्राम। कब आया था, 2014 में। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम बेसिकली वो स्कीम्स होती हैं जो कि पूरी तरह से जिनको स्पॉन्सर कौन करता है, जो है 100% जो पैसा है फाइनेंस जो है वो करती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट। बेसिकली तीन टाइप्स की स्कीम होती है। एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है जो कि 100% जो है फंडिंग जिसकी होती है वो हमारी कौन करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। दूसरी सेंट्रल स्पॉन्सर सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम होती हैं, जिनमें से कुछ परसेंट हिस्सा जो है वो सेंटर करता है और कुछ परसेंट हिस्सा जो है वो स्टेट करता है। और थर्ड जो है वो स्टे, स्टेट की स्कीम्स होती है जिनकी हंड्रेड परसेंट फंडिंग जो है वो कौन करता है, वो स्टेट करता है। तो जो Climate Change एक्शन प्रोग्राम है जो कि 2014 के अंदर आया था, ये हमारा एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है और इसकी टोटल कॉस्ट जो है वो है 290 करोड़ और ये जो है पाँच सालों के लिए है, यानी 2014 टू 19। और ये क्या करेगा, ये सेंट्रल लेवल पे और स्टेट लेवल पे जो है वो कैपेसिटी को बिल्ड करेगा और उसको सपोर्ट करेगा, ताकि जो हमारा Climate Change असेसमेंट है उसको हम, उसकी हम साइंटिफिकली एनालिटिकली उसकी कैपेसिटी को हम चेक कर सकें और जो अप्रोप्रिएट फ्रेमवर्क है, जो हमारे अप्रोप्रिएट इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क इसके लिए बुलाया, बनाया जाना है या जो हमारे एक्शंस परफॉर्म किए जाने हैं उनको हम बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। फिर एक आया ECBC यानी कि एनर्जी कंजर्वेशन बिल्डिंग कोड, ये हम लेके आए और ये जो है ये सेट करता है मिनिमम एनर्जी परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स बताता है। और इसके अंदर क्या है, यानी ऐसी बिल्डिंग्स बनाए जाएंगे, बिल्डिंग्स में ऐसे तरीके अपनाए जाएंगे ताकि जो है एनर्जी कम से कम यूज़ हो और हम उस एनर्जी को सेव कर सकें। तो इसका अभी तक रिजल्टिंग कितना, यानी हमने कितनी किलो वाट एनर्जी सेव कर लिया, वो है 84.34 मिलियन किलो वाट एनर्जी जो है वो अभी तक हमने जो है उसको आ, सेव कर चुके हैं हम। और जो हमारा ग्रीस ग्रीन हाउस गैस इमिशन है उसको हमने कितना रिड्यूस कर दिया है, वो यानी वो CO2 जो है उसमें कितना, वो कितना टन रिड्यूस किया है, वो ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड टन जो है हम रिड्यूस कर चुके, कर चुके हैं। और अगर हम प्रॉपर फिगर की बात करें तो sixty nine thousand one hundred fifty four ton जो CO2 है हम इसमें, इससे जो है हमारा C O D, C O two का इमिशन जो है वो हमारा कम होता जा रहा है, लगातार कम होता जा रहा है। अब अगर हम ECBC 2017 की बात करें, यानी इसने क्या किया, इसने कमर्शियल बिल्डिंग्स के लिए जो है वो एनर्जी के परफॉर्मेंस के स्टैंडर्ड्स जो हैं वो हमने लगा दिए हैं। और इसमें क्या करना है, अब हमारा टारगेट क्या है कि 2030 तक हमारी जो एनर्जी का यूज़ कर रहे हैं उसको हमें 50% तक कम करना है, एनर्जी को सेव करना है। और कितना, ये है 300 बिलियन यूनिट्स जो है एनर्जी की वो हमें सेव करनी है। और जो हमारी पीक डिमांड रिडक्शन है उसको भी हमें कितना लेके आना है, जो हमारी पीक डिमांड होती है जिस टाइम पे हमारी एनर्जी की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है और वो कि उसको रिड्यूस करना है 15 गीगावाट तक इन अ ईयर। फिर कुछ स्कीम्स आई, जैसे उजाला स्कीम आई जो स्पेशली एलईडी बल्ब्स, बल्ब्स के लिए डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आई थी, जिसने कि 360 मिलियंस जो है इस टाइम पे क्रॉस कर दिए हैं। फिर एक स्ट्रीट लाइट नेशनल प्रोग्राम आया जिसके अंदर जो है 10 मिलियन कन्वेंशनल स्ट्रीट लाइट लगाई गई, एलईडी बल्ब से उनको रिप्लेस किया गया। और साथ ही साथ जो है उसके, उससे जो है हमने कितना CO2 emission save किया, 43 मिलियन टन जो है CO2 emission उससे हमारा कम हुआ। फिर हमारे पास आया national electrics mobility mission plan NEMMP 2020 और NEMMP 2020 के अंतर्गत हम क्या लेके आए, फेम इंडिया स्कीम लेके आए। फेम इंडिया स्कीम की फुल फॉर्म लास्ट भी पूछी गई थी।
तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicle in India. ये फॉर्मुलेट हुई किसमें? 2015 में आई, ताकि हम जो है जो इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड व्हीकल है उनको जो है प्रमोट कर सकें। और अगर हम डाटा की बात करें तो 2019 तक हमने जो है टोटल दो लाख अस्सी हज़ार नौ सौ चौरानवे व्हीकल्स अभी तक हम बेच चुके हैं। फिर ये नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी 2018 लेके आए, जिसका टारगेट क्या था कि हमने इथेनॉल को ब्लेंड करना है पेट्रोल में कितना 20 परसेंट और बायोडीजल को डीजल में ब्लेंड करना है फाइव परसेंट बाय 2030। फिर आया हमारा national adaptation fund for climate change यानी N A F C C, national adaptation fund for climate change 2015। यानी कि अब हमारी इन सारी प्रोसेस को अपनाने के लिए हमें सबसे ज़्यादा चीज़ की जिसको ज़रूरत है वो हमारा कौन सा है, वो हमारा है फंड। यानी कि ऐसा फंड मतलब ऐसे हम जो है फंडिंग के तरीके लेके आए जिसके तहत जो है हम जो है इन जो हम जो Climate Change के लिए जो हम डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ अपना रहे हैं या स्टेट जो है जितना सारा अडॉप्शन की एक्टिविटीज़ अपना रही है, तो वो जो है हमारी जो स्टेट्स है उनको फंडिंग की कोई कमी ना हो। तो जो है ये schemes लेके आई, ये जो स्कीम थी national adaptation fund on climate change, ये हमारे एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। और ये किसको, कि, कौन इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है, तो वो हमारी इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है NABARD. और इसका जो टाइम पीरियड है वो हमारा तीन साल के लिए है, 2017-18 से 19-20। और उसके अंदर हमने कितना टारगेट रखा है, 364 यानी 364 करोड़ रुपीस का इसके अंदर टारगेट रखा गया है। अब जो हमारा NABARD है वो इम्प्लीमेंट कर रहा है बहुत सारी क्लाइमेट एडेप्शन मिटिगेशन प्रोजेक्ट्स को, और उसका टोटल फाइनेंस कितना है, 1819.62 करोड़ रुपीस का जो है वो NABARD जो है फिनांस कर रहा है। अगर हम बात करें, देखो Climate Change प्रोजेक्ट की अगर हम बात कर लेते हैं तो अडॉप्शन फंड के अंतर्गत कितने प्रोजेक्ट है, three. And national adaptation fund for climate change के अंदर कितने कितने प्रोजेक्ट हमारे पास, सॉरी अगर हम बात करें अडॉप्शन फंड के अंतर्गत हमारे पास कितने प्रोजेक्ट है तो सिक्स है। और सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट जो आते हैं, प्रोजेक्ट जो आते हैं वो national adaptation fund for climate change जो कि NABARD जो है इम्प्लीमेंट उनको करता है, ये हमारे कितने हैं थर्टी। और फिर है ग्रीन क्लाइमेट फंड जिसके अंतर्गत हमारे दो प्रोजेक्ट्स हमारे आते हैं। अब ये बात करता है aligning financial system with sustainability, यानी देखो अगर हमें Sustainable Development करना है तो सबसे ज़रूरी चीज़ जिस जो उसके लिए है वो हमारी है फंडिंग। तो सबसे मतलब कि नई नई, क्योंकि जो है अगर हम Sustainable Development करना चाहते हैं, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर हम अपनाना चाहते हैं, हम जो है जो हमारे अर्बन एरियाज़ हैं या जो हमारे रूरल एरियाज़ हैं उनको जो है हम बेहतर तरीके से सस्टेन सस्टेनिंग उनकी ग्रोथ करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है हमारा फिनांस, यानी कि फाइनेंशियल सिस्टम इसके लिए हमारा जो है वो हमारा मजबूत होना चाहिए, ताकि जो है हम जो है बेहतर तरीके से इनको परफॉर्म कर सकें। फिर सेबी ने इसके लिए कुछ गाइडलाइंस निकाली और ये बहुत सारे बॉन्ड्स इसके अंतर्गत जो है वो जारी किए गए। Green bond, climate bond, social bond जो है हमारे पास जारी किए गए। बॉन्ड्स क्या होते हैं? ये ये जो है हमारी डेप्ट सिक्योरिटी होती है जिसको इशू करता है कोई भी फाइनेंशियल, नॉन फाइनेंशियल एंटिटी इसको इशू कर सकती है और वो इशू करती है ताकि उन्हें जो है मार्केट से फिनेंस मिल सके, पैसा मिल सके, वो इन्वेस्ट कर सके। तो जो ग्रीन बॉन्ड है उनके अंतर्गत जो पैसा मिलता है वो सौ परसेंट उन ग्रीन प्रोजेक्ट्स में ही खर्च हमारा होता है। ठीक है, तो अभी तक अगर हम बात करें 2019 के हाफ की, अगर हम आ, मतलब फर्स्ट हाफ की बात करें तो अभी तक जो ये ट्रांजैक्शंस हुई हैं ग्रीन बॉन्ड के अंदर, ये मार्केट कितनी है हमारी यूएस डॉलर 10.3 बिलियन की ये मार्केट है हमारी। और अगर सोशल बॉन्ड की बात करें तो ये हमारा इसका इसका टारगेट कितना है, यूएस डॉलर 5.5 बिलियन जो है इसका टारगेट हमारा रखा गया है। ठीक है, और उसके बाद जो क्लाइमेट बॉन्ड है, जो हमारे पास जो है जो specially climate change mitigation adaptation resilience के लिए जो बॉन्ड अपनाए गए हैं तो वो हमारे पास है क्लाइमेट बॉन्ड। और अगर हम बात करें तो अगर क्लाइमेट बॉन्ड की बात करें तो इंडिया जो है वो सेकंड लार्जेस्ट जो है climate climate emerging bond market जो है वो सेकंड लार्जेस्ट है इंडिया में आफ्टर चाइना। देखो अगर हम ये फिगर बताते हैं फर्स्ट हाफ 2019 में जो लेबर्ड इशुएंस ऑफ बॉन्ड का हुआ है वो सबसे ज़्यादा हुआ है ग्रीन बॉन्ड का इशू सबसे ज़्यादा इसमें हुआ है। उसके बाद Sustainable Development गोल के अंतर्गत हुआ, फिर सोशल और फिर हमारे पास जो है अदर्स। अगर हम एमर्जिंग मार्केट की बात करें ग्रीन बॉन्ड के लिए तो सबसे पहले है चाइना, फिर हमारा है इंडिया एंड थर्ड पोजीशन पे है मैक्सिको, फोर्थ पे हमारा है ब्राज़ील। लेकिन अभी भी हम देख सकते हैं कि इंडिया और चाइना में कितना ज़्यादा फ़र्क है, यानी हमें जो है और ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करना है। यानी अगर हमें एनवायरमेंटली सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट हमारे पास चाहिए है तो इंडिया को जो है ज्वाइन करना है क्या, सॉरी इंडिया ने international platform on sustainable finance यानी I P F I P S F को अक्टूबर 2019 के अंदर ज्वाइन किया गया किया ताकि जो हमारा जो डेवलपमेंट है, जो हमारी इन्वेस्टमेंट है, उस वो हम जो है उस इन्वेस्टमेंट को सस्टेन सस्टेनेबल जो है वो बना सकें। अब ये जो प्लेटफॉर्म है, ये प्लेटफॉर्म है क्या, international platform on sustainable finance जो है वो हमारे पास है क्या। ये हमारा ये प्लेटफॉर्म क्या कर, ये बताता, ये नॉलेज बताता है फाइनेंशियल मार्केट की, यानी जो जो जितनी वर्ल्ड में जितनी फाइनेंशियल मार्केट है उनका नेचर कैसा है, उनके अंदर कितनी पोटेंशियल है हेल्प करने की, आपके प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने की, और ऐसे प्रोजेक्ट्स को जो कि ग्रीन प्रोजेक्ट है उनको फाइनेंस करने की, ताकि जो है लो एंड मतलब कार्बन का इमिशंस जो है हमारा कम से कम हो और क्लाइमेट रेजिलेंट इकोनॉमी को हम जो है वो बेहतर तरीके से उसको हम परफॉर्म कर सकें। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ये जो है क्या करता है, जो हम जो एक्सचेंज करता है इंफॉर्मेशंस को बिटवीन डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़, ताकि जो एनवायरमेंटल सस्टेनेबल प्रोजेक्ट है उनको हमारा, उनको जो है फाइनेंस किया जा सके। और साथ ही साथ जो इनिशिएटिव लेके आ रही हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ उनको कंपेयर करता है। अगर उनके अंदर कोई बैरियर है तो उन बैरियर को ये ख़त्म करता है और अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराता है, ताकि जो है फिनांस जो है इन आ, सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, इनिशिएटिव है, उनको हमारा मिल सके, चाहे वो नेशनल की बात करें या किसी रीजनल कंटेक्स्ट की हम बात कर लेते हैं। अब ये बात करता है ग्रीन क्लाइमेट फंड के बारे में। तो अंडर यूएनएफसीसी और पेरिस एग्रीमेंट के तहत अब क्या है देखो, जो जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था उसमें क्या था, डेवलप्ड कंट्रीज़ पे ओब्लिगेशंस लगाई गई थी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, क्योंकि उनके पास इतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं हैं कि वो जो है जो Sustainable Development गोल हैं उनको अचीव करने के लिए उनको जो नई नई टेक्नोलॉजी चाहिए हैं, तो या जो अडप्शन या मिटिगेशन के उनको एक्शंस परफॉर्म करने हैं, तो उनके पास उतना फाइनेंस नहीं था। तो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत डेवलप्ड कंट्री पे ये ओब्लिगेशंस लगाई गई कि वो फाइनेंस जो है वो रिसोर्सेज जो है वो प्रोवाइड करेगा। और जो है डेवलप्ड कंट्री 2009 में क्या है, डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए गोल सेट किया गया कि उन्हें कितना देना है, यूएस 100 बिलियन डॉलर जो है 2020 तक जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में उनको जो है वो पैसा वहाँ पर देना है through the green climate fund. ठीक है, उसके बाद जो है ग्रीन क्लाइमेट फंड ने जो है 5.2 बिलियन यूएस डॉलर को जो है वो हमारा अप्रूव किया। किसके लिए? 111 climate change adaptation mitigation pro, project के लिए। और ये किसके कितने अंदर किया गया? ये 99 डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर अंदर जो है 111 Climate Change के अडप्शन प्रोग्राम के लिए 5.2 बिलियन जो है वो फंडिंग को जो है वो हमारा अप्रूव्ड किया गया था। ठीक है, उसके बाद जो है हमारे पास बहुत सारे इसके अंदर एम्बिशंस रखे गए हमारे पेरिस एग्रीमेंट के तहत, बहुत सारे एम्बिशंस रखे गए यूएनएफसीसी के तहत, ताकि जो हमारा सी जो हमारा टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है 1.5 से 2 डिग्री का जो हमारा टेम्परेचर है, अब इसके अंदर ये टारगेट रखे गए हमारे पास कि जो हमारा टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है उसको हमें कम करना है, कितना बाय 1.5 टू 2 डिग्री हमें जो है जो हमारा प्री इंडस्ट्रियल लेवल था उससे हम इतना ज़्यादा कम कर देंगे। अब इंडिया की और कॉप 25 कॉन्फ्रेंस की हम बात कर लेते हैं। को जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है, 25 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है, ये कहाँ पर हेल्ड हुई? ये हमारी हुई मैड्रिड स्पेन में। तो ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकती है, हमें पूछ सकते हैं कि कॉप 25 की मीटिंग जो है वो कहाँ हुई थी? मैड्रिड फ्रांस में ये हमारे पास जो है ये मीटिंग हमारी हुई थी। और अंडर किसकी हुई थी? ये चिलियन प्रेसिडेंसी की, चिली, ची, चील के प्रेसिडेंसी, चिले, सॉरी, चिले प्रेसिडेंसी के अंतर्गत ये जो है हमारे पास मीटिंग हुई थी। और इस मीटिंग के अंतर्गत क्या है, इन जो है जो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत जितने हमने कमिटमेंट्स किए थे या जो कंट्रीज़ ने जितने जो क्लाइमेट एक्शन, क्लाइमेट चेंज के तह के अगेंस्ट जो है हमारे पास जितने एक्शंस लिए हैं, जिन जितनी जितनी जो डिफरेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बांटी गई हैं हमारे पास, जिनकी कंट्रीज़ के हिसाब से कौन किस किस की कैसी कैपेसिटी है, कैसे फिनांस होगा, कैसी टेक्नोलॉजी आएगी, तो वो सारी जो है हमारे पास इन यहाँ पर जो है मिटिगेशन अडप्शन के एक्शंस के लिए जो है वो सारा हमारे पास यहाँ पर ढांचा तैयार किया गया। यहाँ पर इन सारी चीज़ों पे जो है वो बात की गई। और साथ के साथ जो है जो जितनी कमिटमेंट हमने की थी पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत उनको दोबारा से रिकॉल किया गया। और जो हमारा टारगेट था कि हमें हंड्रेड बिलियन जो डॉलर है डेवलप्ड कंट्री को टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी तक देने हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को, तो उस पर जो है उसको फिर से रिकॉल किया गया, उसको जो है फिर से फोकस उस पर किया गया हमारे पास। ठीक है, अब हम इंडिया के initiatives की बात कर लेते हैं। इंटरनेशनल हम सिर्फ नेशनल लेवल पे नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे भी इंडिया जो है वो सोलर एनर्जी को प्रमोट करने के लिए बहुत सारे काम कर रहा है। तो सबसे पहला था इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ये जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस था ये ऐसा पहला सोलर मतलब सॉरी पहला ऐसा जो ट्रीटी है जो कि हाँ, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो हमारे इंडिया में बेस है। और ये जो है फ्रांस और इंडियन प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इसको शुरू किया गया था। 83 सिग्नेटर कंट्रीज़ इसके अंदर शामिल किए हैं। और ये ताकि इसलिए है कि जो हमारे सोलर जनरेशन को हम जो है बढ़ा सकें और इसके लिए जो है कितनी ज़्यादा फंडिंग की ज़रूरत है वो है हमारा यूएस डॉलर थाउजेंड बिलियंस जो है बाय टू थाउजेंड एंड थर्टी। तो यानी इतने ज़्यादा फंड की इसके अंदर हमारी ज़रूरत है। यानी जो मेंबर कंट्रीज़ हैं, यानी कि जो हमारी जो हमारी मेडिटेरियन जो या भूमध्य रेखा के आसपास वाली जितनी कंट्रीज़ हैं जिनमें कैपेबिलिटी है जहाँ पर सूरज जो है वो मोस्टली टाइम पीरियड में रहता है, यानी वहाँ पर जो है स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटी है कि वो सोलर एनर्जी को कंज्यूम कर सके, तो उसके लिए जो है ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाया गया था हमारे पास। ठीक है, उसके बाद जो है 2019 से ही जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है वो बहुत सारे रोल प्ले कर रहा है। पहला रोल इनेबलर का, यानी ये क्या कर रहा है, ये इंस्टीट्यूशन फेलोशिप प्रोवाइड करा रहा है मेंबर कंट्रीज़ को जो है वो प्रोवाइड करा रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है उनको मेंबर कंट्रीज़ को, एक फैसिलिटेटर के रूप में काम कर रहा है, यानी कि लाइन ऑफ क्रेडिट दे रहा है। एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया ने दिए हैं यूएस डॉलर टू बिलियन दिए गए हैं, एक फ्रांस के बैंक ने दिए हैं यूएस 1.5 बिलियन डॉलर दिए गए हैं, ताकि जो हमारी जो इन्वेस्टमेंट है प्रोजेक्ट्स में वो हो सके और जो है सोलर पावर को से हम जो है एनर्जी जनरेट कर सकें। एज ए इंक्यूबेटर ये काम करता है कि जो मिटिगेशन है, सोलर रिस्क मिटिगेशंस हैं, उनको कम करने के लिए जो है वहाँ पर प्रोजेक्ट लेके आ रहा है। एज ए एक्सेलरेटर है कि जो हमारे पास डिमांड है वो हमारे पास उस डिमांड को ये जो है वो बढ़ा रहा है। और कितना है, थाउजेंड मेगावाट की सोलर रूफटॉप के लिए, टेन थाउजेंड मेगावाट की मिनी ग्रिड के लिए और टू लाख सेवेंटी थाउजेंड की जो है सोलर वाटर पंप सिस्टम के लिए जो है।
हमारे पास एज ए एक्सेलरेटर ये काम कर रहा है। साथ ही साथ ये क्या कर रहा है, जो ऐसे प्रोग्राम है ये क्या कर रहा है, बहुत सारी सोलर एप्लीकेशंस लेके आ रहा है ताकि हम साथ के साथ जो एनर्जी है वो सिर्फ हम हम मतलब उसको हाउस होल्ड पर्पज़ के लिए नहीं बल्कि उसको एग्रीकल्चर के लिए भी यूज़ करें, तो जिसके लिए सोलर वाटर पंप जो है वो प्रोवाइड करा रहा है हमारे पास। और जो हमारे पास जो इसके जो फाइनेंस कर रहे हैं इन सबको, वो हमारे पास कौन कौन है, वो हमारे पास है वर्ल्ड बैंक और जो जो फ्रांस के बैंक है वो हमारे पास इसको सपोर्ट कर रहे हैं ताकि जो है हमारे सोलर प्रोग्राम जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में बेहतर तरीके से चल सके। इसके लिए वर्ल्ड बैंक और जो हमारा फ्रांस का बैंक है एएफडी, उसने एक इनिशिएटिव लेके आया है जिसका नाम है द सोलर रिस्क मिटिगेशन. फिर जो वर्ल्ड बैंक है इसने सोलर इस रिस्क मिटिगेशन फंड के अंतर्गत जो है कितने का टारगेट रखा है, US dollar three thirty seven million dollar का इसने टारगेट रखा है in Africa with partnership of ISA। यानी ये पूछ सकता है कि वर्ल्ड बैंक का टारगेट कितना है रिस्क मिटिगेशन के अंदर, तो ये टारगेट हमारा है 337 मिलियन डॉलर का। और जो हमारा एशियन डेवलपमेंट बैंक है वो हमें प्रोवाइड करा रहा है दो मिलियन डॉलर जो है प्रोवाइड करा रहा है किसके लिए, नॉलेज सपोर्ट और टेक्निकल असिस्टेंस के लिए छः एशियन कंट्रीज़ के अंदर ये कर रहा है। अब आईएसए ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है यूएनईएससीएपी के साथ मई 2019 में, यूनेस्केप के साथ किया है और जो हमारा किसके साथ किया गया है, सस्टेनेबल एनर्जी ऑल के साथ किया है जून 2019 में, ठीक है। साथ ही साथ कुछ हमारे पास जो है अवार्ड्स भी लेके आए गए हैं ताकि जो है हम स्टेट को जो है बेहतर परफॉर्म करने के लिए उनको एनकरेज कर सके। तो हरियाणा सरकार के साथ है कल्पना चावला, मध्य प्रदेश सरकार के साथ है आचार्य विनोबा भावे और कर्नाटका सरकार के साथ है विश्वेश्वरा अवार्ड जो है इन सारे इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करने के लिए लेके आए गए हैं। अब अगर हम डिजास्टर रेजिलेंस इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं तो सी डी आर आई की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, coalition of disaster resilience infrastructure. ये जो है हमारा जो किसके गाइडलाइन के अंतर्गत आया था, United Nation Secretary General's climate action summit जो है सितंबर 2019 के अंतर्गत हुई थी, तो उसके अंदर आता, आया था coalition for disaster resilient infrastructure यानी सी डी आर आई जो है वो आया था, ताकि जो है हमारे पास ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर्स को, चाहे वो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर हो तो उसको बेहतर करें या जो न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं उनको हम जो है जो क्लाइमेट और डिजास्टर रिस्क है उनके जो है उसको हम रेजिलेंट बना सके, ताकि जो है Sustainable Development को हम इंश्योर कर सके, ताकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको ऐसे सस्टेनेबल बना सके, ऐसे उसको रेजिलेंट बना सके कि डिजास्टर से भी हमें कम से कम जो है वो लॉस हमारा हो। तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो क्या था, ताकि जो सर्विसेज हैं हमारे पास, जो उनको जो है हम यूनिवर्सली एक्सपेंड कर सकें और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उनको हम अचीव कर सकें अंडर सेंदाई फ्रेमवर्क, जो कि डिज़ास्टर रिस्क के लिए हमारे पास आ, जो है यूज़ होता है। सेंदाई फ्रेमवर्क बेसिकली जो यूज़ होता है वो है डिज़ास्टर रिस्क मैनेजमेंट के लिए ये बेसिकली यूज़ होता है, ठीक है। ये क्या करता है, ये जो है कंट्री स्पेसिफिक देखता है, मतलब हर कंट्री के स्पेसिफिक उनकी एक्टिविटीज़ को मेज़र किया जाता है, उनको सपोर्ट, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड कराता है, उनको इन्वेस्टमेंट के लिए में पार्टनरशिप करता है, फैसिलिटेशन प्रोवाइड कराता है ताकि वो रेजिलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम को डेवलप कर सके। अब हम बात कर लेते हैं इंडिया एंड UNCCD यानी United Nation Convention to Combat Desertification. जो United Nation Convention to Combat Desertification थी सितंबर 2019 में जो हुई थी, इसका 14 सेशन भी था, यानी कोप 14 की जो बैठक थी वो हमारे कहाँ पे हुई थी, इंडिया में हुई थी। और इसका स्लोगन था restore land and sustain future. तो जो हमारे सॉरी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने इस मीटिंग को जो है एड्रेस किया और इस मीटिंग को एड्रेस करने पर यह बताया कि जो हमारे इंडिया का एक्सपीरियंस उन्होंने शेयर किया वर्ल्ड के साथ, ताकि कैसे हम लैंड को जो है कॉस्ट इफेक्टिवली और सस्टेनेबली मैनेज कर सकते हैं। एक ग्लोबल वाटर एक्शन एजेंडा दिया गया ताकि जो हमारे वाटर का मैनेजमेंट है उसको हम बेहतर तरीके से मैनेज कर सकें और उसको होलिस्टिकली यूज़ कर सकें, ठीक है। और इसके अंदर जो है जो हमारा जो कमिटमेंट है वो बताया गया और ये क्या बताया गया कि जो टोटल एरिया है जो हमें रिस्टोर करना है, जो डिग्रेडेड लैंड हो चुकी है उसको रिस्टोर करना है, उसका टारगेट बढ़ा दिया गया है और वो हमारा है 21 मिलियन टू 26 मिलियन हेक्टेयर है बिटवीन नाउ एंड 2030, यानी 21 मिलियन अभी है तो उसको हमें बढ़ाकर 26 मिलियन हेक्टेयर कर देना है 2030 तक। और कोप 14 के अंतर्गत हमने न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को भी अपनाया है जिसकी थीम है investing in land and unlocking opportunities. अब ये बात करता है इंडिया एंड इट्स फॉरेस्ट के बारे में बात कर लेता है। तो अगर हम एनुअल चेंज देखें फॉरेस्ट कवर में, तो अगर हम इंडिया में देखो सबसे ज़्यादा जो फॉरेस्ट कवर है यहाँ पर जो है वो शो हो रहा है, वो हमारा जो है एनुअल चेंज वो हमारा सबसे ज़्यादा कहाँ पर हो रहा है, इंडिया में हो रहा है। और अगर हम देखें तो 2000 के बाद से वो जो है सबसे ज़्यादा चेंज हुआ था और 2009 के बाद से वो चेंज कम हुआ, लेकिन अभी भी हम ओवरऑल जो है वो हम सबसे जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। अगर हम फॉरेस्ट कवर की बात करें इंडिया 2019 की, तो हम देख सकते हैं कि जो हमारा सबसे ज़्यादा पोर्शन जो हमारा है वो वो हम अगर हम इस फिगर में देखो जो सबसे ज़्यादा पोर्शन हमारा है वो नॉन फॉरेस्ट एरिया का पोर्शन सबसे ज़्यादा है, फिर ये हमारा श्रब का पोर्शन आ जाता है, ओपन फॉरेस्ट का पोर्शन आ जाता है। तो ये जो है इंडिया का फॉरेस्ट कवर इस इस फिगर में बताया गया है। अगर हम कैनोपी डेंसिटी की बात करें तो देखो जो वेरी डेंस फॉरेस्ट है हमारे पास वो कितने हैं, 3.2% है, जो कि 99,270 एट स्क्वायर किलोमीटर के हैं। जो मॉडरेट डेंसिटी फॉरेस्ट हैं वो कितने हैं, 9.39% है, जो कि three lakh eight thousand four seventy two square kilometre के हैं। ओपन फॉरेस्ट जो है 9.26% है, ये भी हमारे पास three lakh four thousand four hundred ninety nine square kilometre के हैं। तो जो फ्री ट्री और फॉरेस्ट यानी दो दोनों फॉरेस्ट और ट्री कवर मिलाकर हमारा कितना पहुंच गया, वो eighty, eighty point seven three million hectare पहुंच गया है। और ये हमारे कंट्री के ज्योग्राफिकल एरिया का कितना है, 24.56% है। गाइस ये जो डाटा है ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो टोटल फॉरेस्ट कवर है कंट्री के लिए वो हमारा कितना हो गया है, वो 2019 में सात लाख बारह हज़ार दो सौ उनचास स्क्वायर किलोमीटर हो गया है, जो कि हमारे टोटल ज्योग्राफिक एरिया का 21.67% है। देखो अगर फॉरेस्ट और ट्री कवर की बात करें तो ये हमारे ज्योग्राफिकल एरिया का 24.56% है। अगर सिर्फ फॉरेस्ट कवर की बात करता है तो 21.67% है, यानी इसमें जो बचा पोर्शन है ऑलमोस्ट, अ, अ, दो पॉइंट समथिंग के परसेंट के आसपास वो हमारा ट्री कवर आता है। अगर हम देखो अब इंक्रीज इंक्रीमेंट की बात कर लेते हैं तो फॉरेस्ट कवर में हमारा इंक्रीज कितने का हुआ है, फॉरेस्ट कवर में 0.56% का इंक्रीमेंट हुआ है, यानी तीन लाख नौ हज़ार सात सौ छिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर का इंक्रीमेंट हुआ है। ट्री कवर में हमारा ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है, फॉरेस्ट के बजाय one point nine, one point two nine percent का इंक्रीमेंट हुआ है, यानी one thousand two hundred twelve kilo, square kilometre का। और अगर हम फॉरेस्ट और ट्री दोनों को मिला के देखें तो हमारा जो इंक्रीमेंट हुआ है वो 0.65% हुआ है, यानी five thousand one hundred eighty eight square kilometre हुआ है। अगर इसको हम 2017 का जो हमारा असेसमेंट था उसको हम कंपेयर करें। अगर हम इंडिया की अब बात कर लेते हैं पर्टिकुलर स्टेट्स की, कहाँ कहाँ पे फॉरेस्ट कवर कैसे कैसे चेंज हुआ, तो देखो जो हमारे पास सबसे ज़्यादा हमारे पास ये दिख रहा है इस फिगर में हम सबसे ज़्यादा देख सकते हैं कि ये हमारे पास कहाँ पर है, कर्नाटका में है। हम बात कर सकते हैं सेकंड पोजीशन पे आंध्र प्रदेश की, थर्ड पोजीशन पे जो है हमारा केरला है, हमारे जम्मू कश्मीर में जो है वो लगातार हमारा बढ़ रहा है, हिमाचल प्रदेश है, यानी यहाँ पर जो है वो हमारा, अ, एरिया जो है बड़ा है। बल्कि कुछ स्टेट है जैसे हम देखो इसमें ये जो नेगेटिव में गए हुए हैं, मणिपुर की बात कर लेते हैं, मिजोरम की बात कर लेते हैं, अरुणाचल प्रदेश की हम बात कर लेते हैं, मेघालय की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर जो है हमारा जो फॉरेस्ट है वो कवर जो है वो कम हुआ है, यानी हमारा यहाँ पे लॉस हुआ है, ठीक है। अब ये बात करता है, ये कहता है कि इंडिया जो है वो 17 मेगा डाइवर्स कंट्रीज़ में से एक है और इसका एविडेंस क्या है, इसका evidence Shannon Wiener index of four diversity जो है वो बताया गया है। और ये इंडेक्स जो है ये मेज़र करता है कि किस, किस कंट्री में स्पीसीज कितनी ज़्यादा है वहाँ पर, ठीक है। और ये साथ ही साथ वहाँ की जो है डाइवर्सिटी है उसको भी कंपेयर करता है। तो अगर हम ये देखें कि तो जो शे-, शैनन वेनर इंडेक्स है उसने 16 बायोडाइवर्स एरिया को इंडिया के अंदर जो है, अ, जो इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट है उसको एक्सेस असेस्ट किया है। तो इस फिगर से हमें ये देखने को मिलता है, इस इंडेक्स से हम ये देख सकते हैं कि देखो जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है हमारे वो सबसे ज़्यादा कहाँ है, कर्नाटका में और केरला में। जो ट्रॉपिकल मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट है वो सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश में, फिर कर्नाटका, फिर महाराष्ट्र में। ट्रॉपिकल ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट है वो सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश में, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट कर्नाटका में सबसे ज़्यादा है, ट्रॉपिकल लिटरल और स्वैम्प फॉरेस्ट जो है सबसे ज़्यादा यूपी में है, और थ्रोन फॉरेस्ट जो है वो हमारे सबसे ज़्यादा है आंध्र प्रदेश, सॉरी हाँ आंध्र प्रदेश में हमारे पास सबसे ज़्यादा है। अगर हम फॉरेस्ट एरिया की टॉप टेन कंट्रीज़ की बात कर लेते हैं तो देखो सबसे ज़्यादा जो थर्टी थ्री परसेंट पे है ये हम देख सकते हैं, ये देखो ये कंट्री। और अगर हम इंडिया की बात करें तो देखो इंडिया जो है यहाँ पर सिर्फ टू परसेंट जो है वो इंडिया का पार्ट आता है, यानी हमें हमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत इसके अंदर जो है हमें करनी है। ये हम रशिया का देख सकते हैं, यहाँ पर जो है सॉरी रशिया का जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि रशिया बीस परसेंट पे यहाँ पर है रशिया का, ब्राज़ील का सबसे ज़्यादा है थर्टी थ्री परसेंट है। तो ये हमारा जो है टॉप टेन फॉरेन कंट्रीज़ में जो है इंडिया हमारे पास आता है, ठीक है। अगर इंडिया का हम देखें तो जो ग्लोबल फॉरेस्ट एरिया था हमारा, जो आ, देखो ये कह रहा है कि दो percent of the total global forest area in 2015 as per the जो ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट है, यानी कि जो हमारे पास एफएओ की रिपोर्ट है ग्लोबल फॉरेस्ट रिसोर्स असेसमेंट है, उसके अकॉर्डिंग 2015 में हमारा ग्लोबल फॉरेस्ट में इंडिया का कितना हिस्सा है, यहाँ पे जैसे इस फिगर में भी देख सकते हैं टू परसेंट हमारे पास हिस्सा है, ठीक है। अगर हम फॉरेस्ट रिपोर्ट तो 2019 की बात करें तो जो हमारा कार्बन स्टॉक है वो हमारा कितना है 7124.6 मिलियन टन हमारा जो है कार्बन स्टॉक है। और इसमें हमारा इंक्रीमेंट कितना हुआ है 42.6 मिलियन टन का इंक्रीमेंट हमारा हुआ है। तो देखो कार्बन स्टॉक पोजीशन में हम देख सकते हैं पहले पे रशिया है, फिर Brazil, USA, Republic of Congo, Indonesia, Colombia और चाइना, और फिर हमारे पास है जो है वो इंडिया आता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम net change in carbon stock की बात करें तो देखो हमारे यहाँ अगर हम नेट चेंज कार्बन स्टॉक की बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में तो सबसे ज़्यादा हमारा कहाँ पर हुआ है, स्टो, स्टॉक चेंज हुआ सबसे ज़्यादा सोइल में हुआ है हमारा सबसे ज़्यादा। अब अगर हम बात कर लेते हैं, इसमें चैप्टर में बात की गई है एग्रीकल्चर रेसिड्यू के बारे में बात की गई है, जो कि हमारा एक मेजर कंसर्न बताया गया। इंडिया जो है वो second largest agro base economy है और यहाँ पर जो है ईयर ईयर क्रॉप कल्टीवेशन मतलब साल दर साल जो है वो यहाँ पर खेती होती रहती है, एग्रीकल्चर वेस्ट होता है। तो जो एग्रीकल्चर वेस्ट है, जो हमारा क्रॉप रेसिड्यू है, इसका जो 50 परसेंट रेसिड्यू है वो हमारी राइस की फसल से ही निकलता है। अबाउट 178 मिलियन टन जो है रेसिड्यू हमारा एक अकेली सिंगल राइस क्रॉप जो है वो जनरेट करती है। और इसको जब हम जलाते हैं तो जो पी एम टू पॉइंट फाइव यानी पर्टिकुलर मैटर जो टू पॉइंट फाइव है उसकी कंट्रेशन कंसंट्रेशन जो है वो बढ़ती है। तो जो इमिशन पोल्यूटेंट है हमारे पास वो डिपेंड करते हैं, देखो कितना ज़्यादा पी एम टू पॉइंट फाइव के इमिशन में जो है कौन सी क्रॉप की कैसे जो है वो सपोर्ट कर रही है उसको एमिशन पोल्यूटेंट जो है वो P M emission P M two point five emission को कैसे सपोर्ट कर रहे हैं। देखो शुगर केन जो है वो बारह जो है हमारे पास अगर हम बारह ग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से अगर हम देखें इसको तो हमारे पास देखो शुगर केन पहली पोजीशन पर, फिर मेज़ है, फिर कॉटन है, फिर राइस, फिर वीट, फिर तेरी है। यानी ये हमारे पास P M two point five अगर सबसे ज़्यादा इमिशन कर रहा है तो कौन, शुगर केन, फिर मेज़, फिर कॉटन, फिर राइस, फिर वीट जो है ये हमारे पास अगर हम डिफरेंट डिफरेंट उसकी क्रॉप्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारे क्रॉप रेसिड्यू वो हमारा जला है वो हमारे पास ये हमारा अगर हम देखें तो तो जो अगर 2019 की अगर हम बात कर लेते हैं मई में सबसे ज़्यादा हुआ है और उसके बाद हमारा जो है कम हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर हम इन सबसे क्या होता है, जो क्वालिटी है, एयर क्वालिटी है वो ख़राब हो जाती है। और अगर हम स्पेशली दिल्ली की बात करें तो उस टाइम के आसपास हम देख सकते हैं कि दिल्ली में जब हरियाणा, पंजाब या एनसीआर में जब ये क्रॉप रेसिड्यू जलाए जाते हैं तो दिल्ली का पोल्यूशन जो है वो सबसे ज़्यादा ख़राब हमारे पास हो जाता है, पोल्यूटेंट मैटर वहाँ पर सबसे ज़्यादा हो जाते हैं। अगर फिर अब इसमें बात की गई है इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें क्या-क्या करना चाहिए, तो हमें ऐसी प्रैक्टिसेस अपनानी चाहिए ताकि एनवायरनमेंट को, एग्रीकल्चर को कंजर जो है कंजर्व किया जा सके। और जो क्रॉप रेसिड्यू फसलों के आते हैं, चाहे वो गेहूँ गेहूँ के, वीट के, मेज़ के आते हैं, तो उनका जो है हमें इन सीटू मैनेजमेंट करना चाहिए। यानी कि हम क्या कर सकते हैं, उनको हम खेत ऐसे एग्रीकल्चर इक्विपमेंट लेके आना चाहिए कि उनको खेतों में ही जो है आ, हम उनका यूज़ कर सके ताकि आने वाली फसलों को न्यूट्रिशन भी मिले और साथ ही साथ उनकी बर्निंग से जो एनवायरनमेंट को लॉस होता है वो भी हमारा ना हो। दूसरा क्या है, हमें ऐसी मार्केट्स को जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा, ऐसे थर्मल पावर प्लांट लगाने पड़ेंगे जो कि इन क्रॉप रेसिड्यू का यूज़ कर सके और उनको बेहतर तरीके से जो है मैनेज कर सके। साथ के साथ ऐसे ऐसे इक्विपमेंट को आ, हमें जो है फाइनेंस करना पड़ेगा, स्पेशल क्रेडिट लाइन देनी पड़ेगी इनको, यानी कि ऐसे जो एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स हैं जो कि इनके जो क्रॉप रेसिड्यू हैं इनको के मैनेजमेंट के लिए जो हमारे पास यूज़ होते हैं तो उनको हमें फाइनेंस करना पड़ेगा। ऐसी हमें छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ लगानी पड़ेंगी जो कि हमारे क्रॉप रेसिड्यू को को जो है हमारे पास मैनेज कर सके और उसको हमें अल्टरनेट फ्यूल के रूप में यूज़ कर सके। जैसे हम मतलब पहले गाँव में गोबर गैस वाला जो चूल्हा होता था, गोबर से डलता था, तो उस ऐसे ही हम अल्टरनेट फ्यूल के रूप में इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ हम क्या कर सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये कर सकती है कि पर्टिकुलर स्टेट और यूटीज़ को जो फंड अलॉट किए जाते हैं तो उसकी अलोकेशन के लिए जो है एक पैरामीटर पोल्यूशन कंट्रोल को भी बना दिया जाए। और इसी के लिए जो एनजीटी है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, उसने 2015 में ये ऑर्डर पास किया था कि जो जो स्टेट हैं जैसे Haryana, Rajasthan, Punjab, UP, NCT of Delhi, तो वहाँ पर जो है इन्होंने प्रोहिबिट कर दिया था एग्रीकल्चर रेसिड्यू को की बर्निंग पे, और इसको सेक्शन 188 ऑफ आईपीसी के तहत और एयर पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट 1981 के तहत इसको एक क्राइम घोषित किया गया। फिर एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम लेके आई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। क्या है scheme? Promotion of agriculture machinisation for in situ management of crop residue. और किस स्टेट के लिए लेके आई? पंजाब, हरियाणा, यूपी और एनसीटी दिल्ली के लिए लेके आई 18, 19 और 19 20 में। और ये जो है इसके लिए कितना फंड एलोकेट किया गया? ग्यारह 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 इक्यावन पॉइंट अस्सी करोड़ रुपए इसके लिए अलॉट किए गए, जिसमें five hundred ninety one point six five crore in two thousand eighteen nineteen and five sixty point fifteen crore in two thousand nineteen twenty जो है इसके अंदर अलॉट किए गए। ठीक है, इस स्कीम के अंतर्गत क्या होता है कि जो in in situ crop residue management के लिए जो मशीन्स, जो इक्विपमेंट आएंगी, अगर कोई इंडिविजुअल फार्मर उनको खरीदना चाहता है तो उसको 50% सब्सिडी मिलेगी, और अगर कस्टम हायरिंग सेंटर इसके लिए एस्टेब्लिश किए जाएंगे तो उनको 80% सब्सिडी जो है वो दी जाएगी। ठीक है, अब ये जो है बात कर लेता है, अगर हम स्टबल बर्निंग की बात कर लेते हैं ना, इंसिडेंस की, अगर देखो सबसे ज़्यादा हुआ है पंजाब में, फिर हरियाणा और फिर हमारा है जो वो हुआ है यूपी में। ठीक है, अब ये बात करता है कंस्ट्रक्शन एंड डिमोलिशन वेस्ट के बारे में और उसके इम्पैक्ट के बारे में बताता है। यानी जो हमारा जो वेस्ट है वो हमारा एयर और वाटर पोल्यूशन में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। तो अगर हम कंस्ट्रक्शन की बात करें कि इंडिया में जो है कंस्ट्रक्शन से जो हमारे पास टोटल वेस्ट होता है वो कितना ज़्यादा हमारे पास जो है वो होता है, तो इंडिया में देखो जो three thirty one hundred million ton जो है हमारे पास हम एनुअल कंजप्शन कर लेते हैं कंस्ट्रक्शन मटेरियल का। तो इतना कंस्ट्रक्शन मटेरियल का कंजप्शन कर रहे हैं तो सोचो कितना कंजप्शन है जो कि हमारे एयर को भी ख़राब कर रहा है, जो पर्टिकुलर मैटर, मैटर्स को बढ़ा रहा है और साथ ही साथ वाटर पोल्यूशन भी कर रहा है। तो इसके मैनेजमेंट के लिए जो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में government of India sorry Delhi government जो है वो लेके आई गई 2019 में आई आई ई I S L, यानी कि ये क्या है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली और I L F S की एनवायरमेंटल इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विस लिमिटेड ने दोनों ने मिलकर जो है एक प्रोजेक्ट लेके आए गए ताकि हम रिसाइकल कर सके। कि क्या रिसाइकल कर सके, जो हमारा कंस्ट्रक्शन डिमोलिशन वेस्ट आता है उसको हम रिसाइकल कर सके। कितना, 500 टन पर डे उसको रिसाइकल करने के लिए बुराड़ी दिल्ली में ये जो है प्लांट लगाया गया और ये अपनी तरह का कंट्री में पहला प्लांट है जो कि वेस्ट जो जनरेट हुई थी कॉमनवेल्थ गेम के दौरान उसको जो है बेहतर तरीके से मैनेज किया जा सके।
अब अगर हम इस चैप्टर के वे फॉरवर्ड की बात कर लेते हैं, यानी इंडिया को क्या करना है, क्या अचीव किया है, तो ओवरऑल हमने क्या देखा कि हमारी जो एमिशन इंटेंसिटी है वो रिड्यूस होकर ट्वेंटी वन परसेंट हुई, reduce two thousand five to twenty four, two thousand five to two thousand fourteen के अंदर जीडीपी के इक्कीस परसेंट जो है वो एमिशन हमारा जो है इंटेंसिटी वो रिड्यूस हुई। दूसरा 2022 तक हमारा टारगेट कितना है, एक सौ पचहत्तर गीगावाट की सोलर रिन्यूएबल एनर्जी जो है इंडिया को जनरेट कर रहे हैं, ये हमारा टारगेट है। दूसरा हमारा जो टारगेट है वो हमारा क्या है कि जो हमें डिग्रेडेड लैंड है जो अभी हमारी 21 मिलियन है उसको हमें 2030 तक बढ़ाकर उनकी रिस्टोर करनी है, 26 मिलियन उसको हमें रिस्टोर करना है और ये हमने टारगेट रखा है फोर्टीन को फोर्टी के अंदर, जो कि हमारे पास दिल्ली में हेल्ड हुई थी। दूसरा हमने टारगेट क्या है कि जो इतने सारे हमने एफर्ट्स लगाए हैं उससे इंडिया का जो फॉरेस्ट और ट्री दोनों कवर को अगर हम मिला दें तो वो कितना बढ़ा है, अस्सी पॉइंट तिहत्तर मिलियन हेक्टेयर बढ़ा है, जो कि हमारे ज्योग्राफी इंडिया की ज्योग्राफिकल एरिया का कितना है, twenty four point five six percent है। और अगर हम सिर्फ बात करें फॉरेस्ट कवर के बारे में तो वो हमारे पास कितना है, ट्वेंटी वन पॉइंट समथिंग है। और अगर हम कार्बन सिंक की बात करें तो हमारा कार्बन सिंक कितना है, seven thousand one twenty four point six million ton जो है कार्बन सिंक है, जिसको जो कि इंक्रीज़ हुआ है 2017 से, कितना इंक्रीज़ हुआ है, 42.6 जो है मिलियन टन इंक्रीज़ हुआ है। साथ ही साथ इस चैप्टर में मेन कंसर्न किस पे दिया गया है, एग्रीकल्चर क्रॉप रेसिड्यू पे जो है मेन कंसर्न इसका है। और साथ ही साथ ये बहुत सारे जो पॉलिसीज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपनाई हैं इस पेरिस एग्रीमेंट के दौरान Sustainable Development Goal को अचीव करने के लिए, तो हमें जो है उसको अचीव करने के लिए बहुत एडिक्वेट फंड होना चाहिए, फिनेंस होना चाहिए, टेक्नोलॉजी होना चाहिए और कैपेसिटी बिल्डिंग कर सके डेवलपिंग कंट्री। तो इसके लिए जो है डेवलप्ड कंट्री पे जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी तक जो है हंड्रेड यू एस डॉलर की आ, का जो है उनको डेवलपिंग कंट्री को सपोर्ट करना है, डेवलप्ड कंट्री पे ये ओब्लिगेशन है। तो ये सारी जो है इसमें तरीके अपनाए गए हैं। तो आज के चैप्टर में इतना ही, ये चैप्टर बहुत लंबा हो गया है, पर सॉरी गाइज अगर हमें डिटेल में पढ़ना है तो चैप्टर्स जो हैं वो थोड़े लंबे ज़रूर होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please do like, share and subscribe my channel, और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो till then thank you, bye bye.